BPSC TRE 3 का हुआ ऐलान, चेयरमैन अतुल प्रसाद महोदय ने दिया बहुत बड़ा बयान, डोमिसाइल अब कोई मजबूरी नहीं। नमस्कार, आदाब और दिल से प्रणाम आप तमाम शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ साथ तमाम दोस्तों को। मैं हूं एस के चौधरी। साथियों, अहम खबर और बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूं आप तमाम शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए। आज की तिथि 6 फरवरी 2024 को। साथियों, खुशियों भरा पैगाम है। इससे पहले कि इन तमाम संदेशों को आप सभी के बीच हम प्रस्तुत करें, जो भी हमारे बंधु हमारे इस चैनल susatya vachan से अभी तक नहीं जुड़ पाए हैं, वो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे चैनल से जुड़ जाए, ताकि कोई भी सटीक खबर आपके समक्ष सबसे पहले जा सके और आपके मुद्दों को हम उठा सके सरकार के समक्ष, आयोग के समक्ष और शिक्षा विभाग के समक्ष। साथियों, आप सभी अवगत हैं कि आज ही के तिथि में BPSC के चेयरमैन अतुल प्रसाद महोदय ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से BPSC TRE 3 का ऐलान कर दिया है और इसी क्रम में उन्होंने बहुत बड़ी बात भी कही है। इसके बिंदु पर भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि जो भी आगाज किया गया है उसमें फॉर्म अप्लाई जो कि तमाम अभ्यर्थियों के लिए 10 फरवरी से लेकर 23 फरवरी 2024 तक निर्धारित किए गए हैं और इसकी परीक्षा की तिथि 7 मार्च से लेकर 17 मार्च तक निर्धारित की गई है। तमाम अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ा ये दिन निर्धारित किया गया है और कई मायनों में ये दिन बहुत अहम होंगे तमाम अभ्यर्थियों के लिए। साथियों, हम आपको बता दें कि अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान चेयरमैन अतुल प्रसाद महोदय ने बहुत बड़ी बात कही है और उसके दौरान उन्होंने कहा था कि तमाम अभ्यर्थियों के मांग रही थी कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी किया जाए, लेकिन सप्लीमेंट्री रिजल्ट के बदले में हमने सप्लीमेंट्री एग्जाम निर्धारित की है और तमाम अभ्यर्थी उससे लाभ ले सकते हैं, उसका फायदा उठा सकते हैं। साथियों, इसके क्रम में हम आपको बता दें कि बातों बातों में अतुल प्रसाद महोदय ने बहुत बड़ी बात कह दी है जिसे समझने की जरूरत है। उनका कहना था सप्लीमेंट्री एग्जाम और बातों बातों में इशारा, तो इस तमाम बातों के आधार पर हम कह रहे हैं और अपने विश्लेषण के आधार पर कह रहे हैं कि जो भी बंधु शिक्षक अभ्यर्थी TRE 2 के 10 अंकों तक कट ऑफ से नीचे रह गए थे, किसी भी कारण से उनका चयन नहीं हो पाया था, अगर आप सभी बंधुओं को लिखना हो तो आप किसी डायरी में लिखकर रख ले साथियों कि सबसे पहले 10 अंकों तक जिन अभ्यर्थियों का नंबर कट ऑफ से नीचे रह गया था, इस Tre 3 के अंतर्गत उन्हीं तमाम अभ्यर्थियों का चयन होगा। आप लिख कर रख सकते हैं, ये हमने अपने विश्लेषण के आधार पर और अतुल प्रसाद महोदय द्वारा कही गई बात सप्लीमेंट्री एग्जाम की बातों पर कह रहा हूँ। साथियों, इसके मद्देनज़र और इसका सबसे बड़ा फायदा हम इस रूप में ले रहे हैं कि 23 फरवरी तक ही तमाम अभ्यर्थियों को फॉर्म अप्लाई का डेट निर्धारित किया गया है और 23 फरवरी तक सीटेट का रिजल्ट प्रकाशित नहीं होने जा रहा है। तो निश्चित रूप से सीटेट के अभ्यर्थी इस परीक्षा में सम्मिलित नहीं होंगे किसी भी रूप में, ये स्पष्ट हो चला है। उसके बाद साथियों, स्टेट के अपियरिंग अभ्यर्थियों को भी इस Tre 3 के अंतर्गत किसी भी रूप में मौके नहीं मिल रहे हैं और वे तमाम अभ्यर्थी Tre 4 में जाएंगे। उसके बाद आते हैं साथियों डीएलएड के अभ्यर्थी जो कि प्रशिक्षणरत हैं, उन्हें भी किसी भी तौर पर मौके नहीं मिल रहे हैं इस Tre 3 में भाग लेने की। तो साथियों, इस आधार पर कह दिया जाए तो निश्चित रूप से सिर्फ व सिर्फ पूर्व के जितने भी अभ्यर्थी थे उन्हीं को मौके मिल रहे हैं और उन्हीं को अपना भाग्य आजमाने का मौका अवसर प्रदान किया जा रहा है, जिसमें कटऑफ से 10 अंकों तक रहने वाले तमाम अभ्यर्थियों को गारंटी के साथ सफलता मिलेगी और वे सभी शिक्षक कहलाएंगे Tre 3 के अंतर्गत। और अन्य बातें बता दें साथियों, दोस्तों Tre 2 के अंतर्गत जितने भी आवेदक थे उससे कहीं ज़्यादा Tre 3 के अंतर्गत आवेदक होने जा रहे हैं, ये भी आप मान के चले। परंतु सफलता मिलेगी सिर्फ और सिर्फ अनुभवी अभ्यर्थियों को, जिन्होंने किसी भी कारण से, किसी भी त्रुटियां के कारण अपनी हाथ से नौकरियां को गंवाई है। बाद बाकी टैलेंट अभ्यर्थियों की भी कमी नहीं है और वैसे टैलेंट अभ्यर्थी जो कि क्षमता रखते हैं किसी भी किसी भी एग्जाम को फेस करने की और वे मेहनत के लिए बिल्कुल तत्पर रहते हैं, वैसे अभ्यर्थियों को भी इसमें मौके निश्चित रूप से मिलेंगे। और रही बात संख्या बढ़ने की, तो साथियों आप सभी जान लें कि नियोजित शिक्षकों की संख्या इस Tre 3 के अंतर्गत काफ़ी ज़्यादा संख्या में आवेदन पड़ने जा रहे हैं। नियोजित शिक्षक काफ़ी ज़्यादा संख्या में इसमें इसलिए भाग लेने जा रहे हैं क्योंकि उनके लिए यह निर्धारित किया गया है कि 3 बार ही आपको अवसर प्रदान किया जाएगा, उसके बाद सरकार इस पर निर्णय लेगी और वर्तमान परिप्रेक्ष्य के अनुसार उनकी सेवा समाप्त की जा सकती है। इन तमाम बातों के मद्देनज़र तमाम नियोजित शिक्षक निश्चित रूप से अपनी किस्मत और अपना भाग्य आजमाने का प्रयास करेंगे और वो फॉर्म भरेंगे Tre 3 के अंतर्गत, क्योंकि अब किसी भी सूरत में चाहे कोई भी माध्यम से हो, सक्षमता परीक्षा के माध्यम से हो या BPSC TRE 3 के माध्यम से हो, उनके विद्यालय अलग होने जा रहे हैं। अब वो पूर्व के विद्यालय में मौजूद नहीं रहेंगे, पूर्व के विद्यालय से उनका ट्रांसफर स्थानांतरण होने जा रहा है। तो इन तमाम बातों को सोचकर नियोजित शिक्षक इस TRE 3 के अंतर्गत बढ़ चढ़कर भाग लेंगे और हो सके तो वो लोग सफलता भी प्राप्त करेंगे, इससे भी इनकार नहीं किया जा सकता। अब साथियों बड़ी खबर बताते हैं कि डोमिसाइल पर अब कोई मजबूरी नहीं रह गई है। साथियों हम आपको बता दें कि BPSC ने और भी ये बात कही है जिसके अंतर्गत उन्होंने कही है कि अब कि TRE 3 के अंतर्गत भी किसी भी प्रकार का सप्लीमेंट्री रिजल्ट नहीं जारी किया जाएगा, यानी TRE 3 के अंतर्गत सप्लीमेंट्री रिजल्ट नहीं होंगे और उसके भी जो सीट बचेंगे उन तमाम सीटों को TRE 4 के अंतर्गत जोड़कर उस पर भर्तियां की जाएगी। साथियों इन तमाम मुद्दों के मद्देनज़र तमाम अभ्यर्थी भी अपनी बातें रखने को बेबस है और तमाम अभ्यर्थी एक बुलंदी के साथ ये कहने को मजबूर है कि महाशय, हर बार आपकी बातों पर ही हम सभी चलते हैं और हर बार आपकी बातें आपके नियम ही लागू होते हैं, चाहे वो बीच में ही बदल क्यों नहीं जाए। लेकिन एक बार तमाम अभ्यर्थियों की बातों को सुना जाए। अगर सप्लीमेंट्री रिजल्ट की व्यवस्था नहीं की गई है TRE 3 के अंतर्गत, तो महोदय से विनती पूर्वक आग्रह करना चाहेंगे कि जितने सीटों पर रिक्तियां जारी की जाएगी उन तमाम सीटों पर रिजल्ट प्रकाशित किया जाए, अन्यथा सप्लीमेंट्री रिजल्ट की भी व्यवस्था किया जाए। साथियों ये बात कहीं से पचने लायक नहीं है। वो इस रूप में कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट आप जारी नहीं करने जा रहे हैं तो तमाम सीटों पर रिजल्ट क्यों नहीं जारी करते? एक बार जारी तो करना चाहिए, आखिर सीट बचा क्यों ली जाती है? तमाम अभ्यर्थियों के साथ खेल बंद होना चाहिए। अब साथियों एक अन्य मुद्दे कि डोमिसाइल अब कोई मजबूरी नहीं रह गई है, इसके बारे में भी हम आपको बता दें कि तमाम अभ्यर्थियों की मांग हो चली है। जब आयोग तमाम अभ्यर्थियों के ऊपर सोचते हुए सप्लीमेंट्री एग्जाम की बातें कह रहे हैं तो निश्चित रूप से एक बार अभ्यर्थियों के तमाम मजबूरियों को समझना चाहिए और वो मजबूरी है डोमिसाइल की मजबूरी। और इसके संबंध में हम आपको बता दें साथियों कि ये निश्चित रूप से शिक्षक बहाली एक चुनावी मुद्दा है और इसका भरपूर फायदा उठा रहे हैं बिहार के शिक्षक अभ्यर्थी। होना चाहिए ऐसे चुनावी मुद्दे बार-बार आते रहे। साथियों हंसने की जरूरत नहीं है, ऐसे चुनावी मुद्दे बार-बार आते रहे जिसका तमाम अभ्यर्थियों को बार-बार फायदा मिलता रहे। एक साल में, एक वर्ष में 4 बार शिक्षक बहाली की परीक्षा खुशियों से कम नहीं है साथियों, और तमाम अभ्यर्थियों को इसे इस चुनावी मुद्दा का बहुत बड़ा फायदा मिलेगा। तो इस चुनावी मुद्दा के अंतर्गत ही डोमिसाइल नीति लागू नहीं की गई थी वर्तमान सरकार माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार द्वारा। वे प्रधानमंत्री की ओर अग्रसर थे, अब उनकी मजबूरी समाप्त हो चली है। अब पीएम बनने की कोई आशा नहीं है, क्योंकि प्रधानमंत्री के उम्मीदवार के साथ वो खुद ही अलायंस हो गए हैं। तो ऐसे में मजबूरियां समाप्त हो चली है माननीय मुख्यमंत्री की। और माननीय मुख्यमंत्री को चाहिए कि तमाम अभ्यर्थियों को कम से कम एक बार TRE 3 के अंतर्गत डोमिसाइल नीति लागू कर देनी चाहिए कि निश्चित रूप से तमाम अभ्यर्थियों की मांग डोमिसाइल नीति अगर लागू कर दी जाती है, उसके बाद ही ये सचमुच माना जाएगा, वास्तविक माना जाएगा यह सप्लीमेंट्री एग्जाम था। अन्यथा बातों में बहकाने की बात कही जाएगी, बातों में फंसाने की बात मानी जाएगी और तमाम अभ्यर्थियों के साथ छलावा करने की नीति मानी जाएगी। इसके सिवा कुछ और नहीं कहा जा सकता साथियों। लेकिन चाहे जो कुछ भी हो, तमाम अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी है, तमाम अभ्यर्थियों के लिए अच्छे मौके हैं और आप सभी को हम ये अवगत कराते हैं कि मेहनती और शिक्षक बनने की जज्बात रखने वाले तमाम अभ्यर्थियों को इस TRE 3 के अंतर्गत सफलता मिलेगी और उनके सपने साकार होंगे। साथियों, हमारे इस वीडियो को लाइक करेंगे और अच्छे से कमेंट करेंगे। तमाम अभ्यर्थियों के पास इसे शेयर करते हुए आप भी अपनी तैयारी में लग जाएंगे। हम फिर मिलेंगे आपके साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए कहते हैं जय हिंद, जय भारत दोस्तों।